हाय दोस्तों, मैं हूं आशीष और आप सबको india my jaan पर स्वागत है। दोस्तों, आप सब जानते हैं अब लद्दाख में भारत और चीन के बीच माहौल इस समय तनावपूर्ण है। भारत और चीन दोनों देश लद्दाख से लेकर अरुणाचल प्रदेश तक सैनिकों की तैनाती कर दिया है, जिससे दोनों देशों के बीच युद्ध की आशंकाओं ने जन्म ले लिया है। युद्ध होगा या नहीं ये तो कोई नहीं जानता है, लेकिन अगर युद्ध होगा तो भारतीय सेनाएं दुश्मन को मुंहतोड़ जवाब देने की ताकत रखती है। भारतीय सेनाएं दुनिया की कुछ सबसे शक्तिशाली सेनाओं में शामिल है। हमारे सैनिक दुनिया के सबसे बहादुर योद्धा है, जो युद्ध के मैदान में दुश्मन को पल भर में धूल चटा सकती है। अब हमारी सेनाओं की बहादुरी की बात चली है तो फिर क्यों ना उन हथियारों के बारे में बात की जाए जो हमारी सेनाओं को जंग के मैदान में और ज़्यादा ताकतवर बनाते हैं। अब भारतीय सेना ये सब हथियारों के दम पर जंग के मैदान में चीन और पाकिस्तान को मुंहतोड़ जवाब देगा। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप सबको एक रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ। दोस्तों, कुछ दिन से यूट्यूब मेरे वीडियो को काफ़ी कम लोगों को सजेस्ट कर रहा है। सब्सक्राइबर ज़्यादा होने के बाद भी व्यू कम है। आपसे रिक्वेस्ट करूंगा ये वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिए। अगर आपको मेरे चैनल और वीडियो पसंद है तो ये वीडियो को एक घंटे में 2000 से ज़्यादा लाइक कर दीजिए, ताकि यूट्यूब के एल्गोरिथम फिर से सही हो जाए। मुझे उम्मीद है आप मेरे मदद जरूर करोगे। अब आते हैं नंबर टेन हथियार के ऊपर, और वो है Apache attack helicopter. करीब 16 फुट ऊंचे और 18 फुट चौड़े Apache हेलीकॉप्टर को उड़ाने के लिए दो पायलट होना जरूरी है। Apache हेलीकॉप्टर के बड़े विंग को चलाने के लिए दो इंजन होते हैं, इस वजह से इसका रफ्तार बहुत ज़्यादा है। अपाचे का अधिकतम रफ्तार 280 किलोमीटर प्रति घंटा है। Apache हेलीकॉप्टर का डिजाइन ऐसा है कि इसे राडार पर पकड़ना मुश्किल होता है। अपाचे में 16 एंटी टैंक मिसाइल छोड़ने की क्षमता है। हेलीकॉप्टर के नीचे लगी राइफल में एक बार में 30 एमएम की 1200 गोलियां भरी जा सकती है। इसकी फ्लाइंग रेंज करीब 550 किलोमीटर है। ये एक बार में पौने तीन घंटे तक उड़ सकता है। पाकिस्तान और चीन के पास अब तक अपाचे जैसा हथियार नहीं है। Number nine Shaurya missile. कम दूरी तक मार करने वाली ये मिसाइल भारतीय थल सेना के लिए बनाई गई है। ये भारत का पहला hypersonic missile है। इसकी अधिकतम गतिशीलता के कारण ये किसी भी मिसाइल रोधी रक्षा तंत्र को भेद सकता है। शौर्य अपने साथ एक टन वजनी परमाणु सामग्री और पारंपरिक आयुध को 750 किलोमीटर से अधिक दूरी तक ले जा सकता है। Number eight M triple seven howitzer. Howitzer America में बनी बेहद हल्की तोप है। इसे हेलीकॉप्टर या विमान के जरिए एक जगह से दूसरी जगह ले जाया जा सकता है। एम ट्रिपल सेवन का इस्तेमाल इराक और अफगानिस्तान युद्ध में हो चुका है। मैदानी और रेगिस्तानी इलाकों के अलावा इन्हें ऊंची पहाड़ी इलाकों में भी इस्तेमाल किया जा सकता है। एम ट्रिपल सेवन की मारक क्षमता 40 से 50 किलोमीटर है। दोस्तों, भारत की एम ट्रिपल सेवन के आगे चाइना की P C L one eighty one howitzer तोप कहीं नहीं टिकता है। Number seven T ninety Bhishma tank. दुश्मन से सीधी लड़ाई के लिए ये टैंक भारत के ब्रह्मास्त्र की तरह है। इस टैंक की सबसे बड़ी खासियत है कि इस टैंक पर किसी भी तरह के केमिकल और बायोलॉजिकल हमले और रेडिएशन असर नहीं होता है। 48 टन वजनी इस टैंक में 125 mm की स्मूथबोर गन है।
इसके साथ ही इसमें 12.7 mm की मशीन गन भी है, जिसे मैन्युअली ऑपरेट किया जा सकता है। कमांडर इसे अंदर बैठकर रिमोट से भी कंट्रोल कर सकता है। दोस्तों, चीन जो टाइप 15 टैंक की धमकी दे रहा है, टाइप 15 टैंक भारत की टी नाइन्टी के आगे बच्चा है। ये आप टी नाइन्टी के साथ मेरा तस्वीर देख रहे हो। मेरा किस्मत है कि टी नाइन्टी के अंदर तक जाने का भी मुझे मौका मिला था। ये काफ़ी अच्छा टैंक है। Number six P eight one Bharat की 7,500 किलोमीटर लंबी तटरेखा है, जिसमें सैकड़ों आइलैंड है जिनकी हिफाजत की ज़रूरत है। इस ज़रूरत को पूरा करने के लिए ही पी एट वन है। ये अपनी शानदार मजबूती और सेंसर शूट के लिए अपनी बराबरी के किसी भी एयरक्राफ्ट से आगे है। बेस से 2000 किलोमीटर तक के मिशन पर यह चार घंटे तक उड़ान भर सकता है। पी एट वन पर लंबी दूरी का राडार भी है और इस पर पनडुब्बियों को खोज निकालने के लिए एक खास तरह का सेंसर लगा है। यह अपने साथ छः से आठ एम के फिफ्टी फोर टर्पिडो और अपने पंखों पर चार हार्पून मिसाइल भी ले जा सकता है। Number five Pinaka multi barrel rocket launcher. Pinaka को डीआरडीओ ने विकसित किया है। ये मिसाइल सिस्टम कुछ सेकंड में बारह रॉकेट दागकर दुश्मन सेना को भारी मुश्किल में डालने में सक्षम है। लो इंटेंसिटी वाले संघर्षों में ये रॉकेट प्रणाली तुरंत जवाबी हमला करने में सक्षम है। पिनाका की मिसाइल दागने की रफ्तार काफ़ी ज़्यादा है। खास तौर से दुश्मन के बंकरों को निशाना बनाने में इससे कामयाबी मिलती है। कारगिल जंग के दौरान पिनाका ने Indian Army की काफ़ी साथ दिया था। अगर अब चीन लद्दाख में कुछ उल्टी सीधी हरकत करता है तो हमारा Pinaka multi barrel rocket launcher चीन को मुंहतोड़ जवाब देने में सक्षम है। नंबर फोर राफेल। देखिए, मैं अपने लाइफ में राफेल विमान को ही सबसे करीब से 2019 एरो इंडिया में देखा था। हालांकि उसी दिन ही मैं Indian Army की बाकी सब फाइटर और ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट, इसके साथ एफ सिक्सटीन और ग्रिपेन को भी देखने को मौका मिला था। देखिए, राफेल दो इंजन वाला लड़ाकू विमान है। राफेल को हर तरह के मिशन में भेजा जा सकता है। ऊंचे इलाकों में लड़ने में ये माहिर है। राफेल एक मिनट में साठ हज़ार फुट की ऊंचाई तक जा सकता है। राफेल की अधिकतम रफ्तार बाईस सौ से पच्चीस सौ किलोमीटर तक प्रति घंटा है और इसकी रेंज तीन हज़ार सात सौ किलोमीटर है। इसमें 1.30 मिलीमीटर की गन लगी होती है जो एक बार में 125 राउंड गोलियां निकाल सकती है। इसके अलावा इसमें long range stand up missile, anti ship missile, laser guided bombs, long range air to air missile लगी रहती है। इसके साथ राफेल विमान अपने साथ परमाणु हथियार ले जाने में भी सक्षम है। नंबर थ्री एसैट मिसाइल। आप सब जानते हैं 27 मार्च 2019 को भारत मिसाइल लॉन्च करके तीन मिनट के भीतर ही लो अर्थ ऑर्बिट में एक सैटेलाइट को मार गिराया था। भारतीय टेस्ट के लिए पीडीबी एम के टू मिसाइल का इस्तेमाल किया था। इसका लेंथ तेरह मीटर है और स्पीड वन किलोमीटर पर सेकेंड है। इसके साथ ही अंतरिक्ष में मार करने की क्षमता हासिल करने वाले देशों की सूची में भारत भी शामिल हो गया था। अब तक ऐसे शक्ति केवल अमेरिका, रूस और चीन के पास थी।
अगर चीन कभी हमारे सैटेलाइट को नुकसान पहुंचाने की कोशिश की तो इंडिया भी चीन के सैटेलाइट को मार गिरा सकता है। नंबर टू, brahmos। दोस्तों, आप सबको मैं brahmos के ताकत के बारे में लगभग 10 से ज़्यादा वीडियो दे चुका हूँ और आप सबने वो सब वीडियो को काफ़ी पसंद भी किए हैं, इसलिए आज brahmos के बारे में आप सबको ज़्यादा नहीं बताऊंगा। लेकिन अब अगर भारत चीन के बीच जंग होता है और इसमें मिसाइल इस्तेमाल होती है तो brahmos चीनी सेना का काल बन जाएगा, क्योंकि brahmos दुनिया का एक लौता ऐसा मिसाइल है जो माउंटेन के दूसरे तरफ छिपे दुश्मन पर हमला कर सकता है। अब आते हैं नंबर वन हथियार के ऊपर। देखिए, अब भारत के पास पाँच से छः हथियार है जो नंबर वन में रह सकता है, जैसे कि sukhoi 30 mki, Agni five, I N S Vikramaditya, I N S Arihant और बैलिस्टिक मिसाइल डिफेंस सिस्टम। देखिए, ये सब हथियार चीन और पाकिस्तानी सेना के लिए मौत के बराबर है, लेकिन मैं sukhoi 30 mki को नंबर वन चुनूंगा। अपनी उड़ान की क्षमता, हवा और जमीन में तेजी से मिसाइलें दागने के कारण ये भारतीय वायुसेना का सबसे अहम लड़ाकू विमान बन चुका है। इस विमान को टाइटेनियम और उच्च तीव्रता वाले एल्यूमिनियम धातुओं से तैयार किया गया है। अब brahmos missile को sukhoi 30 mki से दागा जा सकता है। वजन में भारी होने के बावजूद ये लड़ाकू विमान अपनी तेज गति के लिए जाना जाता है। ये विमान आकाश में 2100 किलोमीटर प्रति घंटा की तेज रफ्तार से फराटा भर सकता है। अब लद्दाख या एलओसी में चीनी सेना को जवाब देने की जिम्मेदारी sukhoi 30 mki के ऊपर है। दोस्तों, आप अगर sukhoi 30 mki और चीन की sukhoi 35 के बीच कंपैरिजन वाला वीडियो देखना चाहते हो तो नीचे कमेंट करिए। देखिए, इस लिस्ट में और भी बहुत सारे हथियार रह सकते थे। एक्चुअली मैं इस टॉपिक पर दो साल पहले वीडियो बनाया था। अब कुछ नए और यंग दर्शकों का डिमांड था, भाई इस पे वीडियो बनाओ, इसलिए आज मैं इस टॉपिक पर वीडियो बनाया हूँ। दोस्तों, आपको ये वीडियो कैसा लगा नीचे कमेंट करके बताइए। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिए। मैं बीस हज़ार लाइक का उम्मीद रखता हूँ, मुझे पता है आप सब कर दोगे। दोस्तों, इसके साथ मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी करिए। सब्सक्राइब बटन के पास जो बेल आइकन है उसे प्रेस करना मत भूलिए, ताकि आगे आप मेरे आने वाले वीडियो को मिस ना कर सकें। दोस्तों, रहता हूँ, बहुत जल्द एक न्यू टॉपिक के साथ मिलूंगा। नमस्कार, जय हिंद।